आज यहाँ पर गौरी गोपाल आश्रम में जैसा कि आप जानते ही हैं कि यहाँ पर सेवाएं चलती हैं और इस सेवा में आज हम आपका परिचय पहले एक अतिथि से कराएं। गौरी गोपाल आश्रम में हमारी जो दो सौ अस्सी माताएं रहती हैं, इन माताओं की यहाँ पर रहने की, खाने पीने की संपूर्ण व्यवस्थाएं, सेवा सब निःशुल्क हैं। आज यहाँ एक माँ और सम्मिलित होने के लिए आई। और कहाँ से आए हैं भैया आप?
खुरई से, खुरई खुरई एम पी सागर जिला, सागर जिला।
खुरई से। तो आप यहाँ आए हैं, किसको लेकर आए हैं?
ये ऊषा मैया है।
तो ये आपके कौन लगती हैं?
ये हमारे कुटुंब परिवार की फुआ होती हैं, हमसे बहुत छोटी हैं, लेकिन इनके कोई जी हाँ परिवार की इनके या पति भी चार साल पहले फौत हो चुके हैं, बच्चे नहीं हैं, कोई नहीं है इनके परिवार में।
परिवार में हैं, परिवारी हैं। अच्छा
तो ये यहाँ मतलब खुरई में निवास, तो यहाँ अभी कुछ महीने पहले रही, आठ दस महीने, अब कुछ समय को गई थी तो वहाँ बेचैनी बहुत हो रही थी इनको, वहाँ जीना काफ़ी।
ठीक है, बात कराइए। मैया आप यहाँ रहने आई हैं,
हाँ हाँ, खुरई मध्य प्रदेश से।
घर में कौन कौन है आपके?
घर में कोई नहीं, पति हते सो खत्म हो गए थे। अब हम अकेले हते, तीन साल हैं गुजार नहीं अकेले, कोई नहीं है।
अच्छा, और बेटा बेटी? कोई नहीं है।
हाँ, बच, बच्चे नहीं हैं।
तो जहां घर था आप घर पे ही रहते तो क्या दिक्कत थी?
परेशानी होते, दारू वारू पी के गारी गल्ला देते हैं आदमी।
कौन?
परिवार ही माए के बारे भी नहीं साथ दे, ससुराल वाले भी साथ नहीं देते हैं, तो परेशानी
ससुराल और मायका दोनों पक्ष साथ नहीं देते,
कोई साथ नहीं दे। संपत्ति है मगर साथ नहीं देते हैं, तो हमें आने पड़ो कि हम अपनी संपत्ति भगवान के धाम में लगाएंगे और अपने जीवन गुजारेंगे।
तो आप यहाँ रहने के लिए आई हैं, तो यहाँ आपके रहने के हमने कोई पैसे तो नहीं लिए?
हाँ, कोई पैसे नहीं लिए आप।
यहाँ माताएं दो सौ अस्सी माताएं अभी यहाँ वर्तमान में हैं। यह माँ दो सौ इक्यासवीं नंबर की माँ, अस्सी दो सौ अस्सी माताएं तो थीं, अब इक्यासीवें नंबर की माँ आज यहाँ सम्मिलित हुई। और इन माओं से कुछ लिया नहीं जाता।
जो माँ अपनी श्रद्धा से जो देना चाहे दें, नहीं देना चाहे नहीं दें, आप जो देना चाहे दें, नहीं देना चाहे नहीं दें, आप सबके सहयोग से इन वृद्ध माओं की यहाँ पर सेवा होती है। माँ का ससुराल पक्ष और माँ का पक्ष कोई साथ देने को तैयार नहीं है। ये परिवार के दूर के भैया हैं, तो ये इनको यहाँ पर लेकर के आए हैं और मैया अब यहाँ रहना चाहती हैं और इनकी सेवा आज से यहाँ स्टार्ट होगी। यहाँ गौरी गोपाल आश्रम में आप में से कितने लोगों ने वृद्ध माओं का दर्शन किया है? सब देखा है आप लोगों ने। यहाँ किसी प्रकार की कोई कोशिश यही होती है कि हमारी वृद्ध माओं को कोई तकलीफ ना हो, कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि ये माँ नहीं, माँ के रूप में भगवान है। इनकी सेवा भगवान की सेवा के बराबर है। ठीक है मैया, अब आप यहीं रहिएगा और सदा प्रेम से रहिएगा और ये मत कहिएगा कि आपका बेटा नहीं है, ये दास अनिरुद्ध आपका बेटा है, हम सब आपके बेटा बनकर। ठीक है मैया, अब मत रोइएगा, मत रोइएगा मैया। आप यहाँ हैं, खुश हैं यहाँ?
हम इतने खुश हैं।
आपके अपनों ने साथ नहीं दिया,
नहीं, किसी ने साथ नहीं दिया।
अब मत रोइएगा, अब आपका बेटा है ये दास अनिरुद्ध। हम सब आपके बेटा बेटी बनकर सहारा बनने की कोशिश करेंगे, साथ देंगे। जैसे गिलहरी ने राम का साथ दिया था, ऐसे हम सब भी साथ देंगे। और और ये साथ काम तो देखो भगवान ही करते कराते हैं, काम भगवान का है। भगवान के काम में हम और आप निमित्त बनकर, जैसे बंदर भालू सहयोगी बन गए, राम को जरूरत थी नहीं उनकी, फिर भी राम ने सबका यश गान किया। उसी तरह भगवान को किसी की आवश्यकता नहीं होती, फिर भी हमारा एक छोटा सा योगदान इन माओ की सेवा में लग जाए, ये भगवान स्वीकार करेंगे, ये बहुत बड़ी बात है। सही प्रकार से जहां कार्य हो वहां पर आप सबको जरूर जुड़ना चाहिए। मैया अब आप प्रेम पूर्वक रहिएगा। आप सब गौरी गोपाल आश्रम में जो माताएं रहती हैं, इन वृद्ध माओ को आप अपनी माता मानकर इन माओ के लिए अपने सहयोग के हाथ जरूर बढ़ाइएगा, ऐसी मेरी आप सबसे प्रार्थना है।